नमस्कार प्यारे बच्चों, आज मैं Sunil Singh Jasrotia, teacher, government higher secondary school boys Kathua, आपके सामने आठवीं के सिविक्स से तीसरा चैप्टर, जिसका शीर्षक, जिसका लेसन का नाम Why do we need a Parliament या हमें संसद क्यों चाहिए, इस पर संक्षेप में चर्चा करूंगा। जैसा कि बच्चों आपने पहले भी छवीं में और सातवीं में भी सिविक्स में पढ़ा होगा डेमोक्रेसी के बारे में। आज जो टॉपिक है उसका शीर्षक है Why do we need a Parliament, कि हमें संसद क्यों चाहिए। अब संसद क्यों चाहिए, इससे पहले हमें भारत के इतिहास के बारे में जानना पड़ेगा। जैसे आपको पता है कि we in India pride our self on being a democracy, क्योंकि हमें इस बात का गर्व होना चाहिए कि हम भारत के, हम विश्व के एक बहुत बड़े लोकतंत्र का हिस्सा हैं। We understand the relation between the idea of participation in decision making, और जो भी संसद में डिसीजन या जो भी चीज़ें लागू होती हैं उसके लिए डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में हर नागरिक की हिस्सेदारी होती है। And the need for all the democratic government to have the consent of their citizens, कि हर नागरिक जो है उसमें भाग लेता है संसद में। अब वो संसद में किस तरह से भाग लेता है, आज इसी पे हम बच्चों चर्चा करेंगे। सबसे पहला प्रश्न उठता है कि वाई शुड पीपल डिसाइड, कि भारत के लोग या भारत के नागरिक Parliament में क्यों डिसीजन लें, Parliament में जो भी डिसीजन लिए जाते हैं तो उसमें हमारा क्यों रोल रहे। तो जैसा कि आपको पता है कि India as we know become independent on 15 August 1947। जैसे कि आप बच्चों को पता होगा कि 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हुआ था, परंतु preceding this was a long and difficult struggle in which many sections of society participated. लेकिन आपको पता होगा कि भारत का एक बहुत लंबा इतिहास है हमारी आज़ादी का, हमारी जो स्ट्रगल है वो एक बड़े डिफ़िकल्ट दौर से हम गुजरे और बहुत सारी many sections of the society, हर समाज के हर वर्ग ने उसमें भाग लिया। And people from various background join the struggle, her background के लोगों ने इस स्ट्रगल में भाग लिया था। And they were inspired by the idea of freedom, क्योंकि उनके अंदर एक आइडिया था फ्रीडम का, इक्वालिटी का, पार्टिसिपेशन इन डिसीजन मेकिंग का। तो वो सारा आइडिया जो था उसी के मद्देनज़र रखते हुए कि भारत की क्रांति में हमने सभी लोगों ने हिस्सा लिया। परंतु क्या हुआ कि under the control, under the colonial rule, जब अंग्रेजी शासन था, जब ब्रिटिश सरकार थी, तो people had lived in a fear, of British government. तो उस समय हमारे जो देश के नागरिक थे या देश के लोग थे, उनके उनके अंदर जो है कहीं ना कहीं ब्रिटिश गवर्नमेंट का डर था। And did not agree with many decision that they took. जो भी वो डिसीजन लेते थे तो हमारे भारत के नागरिक कई डिसीजंस पे उनसे सहमत नहीं होते थे। But they faced grave danger if they try to criticise the decision. लेकिन उनको बहुत ज़्यादा खतरा था कि अगर हम उनके डिसीजन को क्रिटिसाइज़ करते हैं तो शायद the freedom movement change the situation, तो हमारी जो मूवमेंट थी उसकी सिचुएशन चेंज हो जाएगी। लेकिन the nationalist began to openly criticise the government. लेकिन जो हमारे नेशनलिस्ट लोग थे उन्होंने हिम्मत रखी और उन्होंने सरकार को क्रिटिसाइज़ किया, ओपनली क्रिटिसाइज़ किया एंड मेक डिमांड्स। उन्होंने अपनी डिमांड्स को उन ब्रिटिशर्स के सामने रखा। As far back as 1885, 1885 में the nationalist Indian National Congress, जो भारत की राष्ट्रीय कांग्रेस थी, उन्होंने डिमांड की कि that there be elected members in the legislature, कि जो भी विधान पालिका होगी उसमें इलेक्टेड मेंबर्स होने चाहिए, ताकि with the right to discuss the budget and ask questions, ताकि वो बजट पे या क्वेश्चन पूछ सकें अगर सरकार की कोई पॉलिसीज बनती हैं। जो government of India act 1909 allowed some elected representation, तो 1909 में एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट बना जिसके तहत जो है हम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव बना सके। While these early legislature under the British government were in a response to growing demand of nationalist. तो इससे पहले क्या था कि जो लेजिस्लेचर थी उसमें भारत के लोग डिसीजन लेने के हकदार नहीं थे। They did not allow for the all adult to vote और could participate in decision making. तो ना वोट देने का अधिकार था जो 18 साल से ऊपर थे, ना ही हमें डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करने का अधिकार था। तो जैसे कि बच्चों आपने चैप्टर वन में पढ़ा है, as you read in chapter one the experience of the colonial rule as well as the participation of different people in the struggle for freedom left little doubt in the minds of the nationalists that all the persons in independent India would able to participate in decision making decisions. तो जैसा हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था कि किस तरह से डिसीजन, जब भारत आज़ाद हुआ, भारत आज़ाद के बाद हमने डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में किस तरह से पार्टिसिपेट किया। तो with the coming of independence, जैसे ही भारत आज़ाद हुआ, we are going to be a citizens of free country, तो हम एक स्वतंत्र भारत के नागरिक बने। And this did not mean that the government could do what it felt like. तो इसका मतलब ये नहीं कि भारत आज़ाद हो गया, भारत गुलाम, गुलामी से बाहर आया, तो इसका मतलब ये नहीं था कि जो हमारी सरकार थी वो अपना डिसीजन ले सके जैसी उसकी इच्छा हो। तो इसके लिए क्या हुआ, it meant the government had to sensitive to the people needs and demands. तो सरकार को उसी तरह से डिसीजन लेने थे जिस तरह से लोगों की नीड्स या डिमांड होंगी। तो सरकार को लोगों के प्रति सेंसिटिव होना पड़ेगा। तो dreams and the aspirations of the freedom struggle were made concrete in the constitutions of independent India. तो जब हम आज़ाद हुए तो जो फ्रीडम स्ट्रगल थी उसमें जो हमारी एस्पिरेशंस थी, जो हमारी डिमांड्स थी, जो नीड्स थी, वो सारी नीड्स जो हैं हमने अपने constitution of India, independent India के अंदर कंक्रीट मैनर में उसको एंटर किया, दर्ज किया। And lay down the principles of universal adult franchise. और उसके लिए हमने क्या किया, 18 साल से ऊपर हर व्यक्ति को वोट देने का अधिकार दिया ताकि that adult citizens of the country have right to vote, ताकि वो इस देश के डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में भाग ले सके। तो इस तरह से अब Parliament के अंदर किस तरह से नागरिक अपना डिसीजन ले पाते हैं, आज उसी पे हम बात करेंगे। तो it is a decision of people that create a democratic government. तो कहते हैं लोगों का ही डिसीजन है जिससे हमारी एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है वो क्रिएट होती है। And decide about its functioning, और उसका जितना भी कार्य है उस पर डिसाइड करता है। जो बेसिक आइडिया था in this kind of democracy is that, main idea क्या था इस तरह की डेमोक्रेसी का कि that individual और citizen is most important person, कि हमारे देश में सबसे मुख्य जो भाग होगा वो हमारे आम नागरिकों का होगा। That principle the government as well as other public institution need to have trust of these citizens. तो इन नागरिकों पे उनको विश्वास करना होगा, जो भी गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस होंगे वो लोगों की इच्छा के अनुसार ही कार्य करेंगे। अब प्रश्न उठता है कि how does the individual give approval to the government. अब जो इंडिविजुअल हैं वो गवर्नमेंट को किस तरह से अप्रूवल देंगे कि उन्हें क्या चाहिए या किस तरह से सरकार जो है कार्य करे। तो सबसे पहला वे क्या है, one way of doing so as you read is through elections. जैसा कि आप जानते हैं कि हम देश के नागरिक जो हैं इलेक्शंस के द्वारा अपनी सरकार चुनते हैं और Parliament में भेजते हैं, जो हमारे लिए बिल्स या रूल्स बनाते हैं, नियम बनाते हैं। तो people would elect their representative to the parliament. तो लोग क्या करते हैं, सरकार को चुनते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजते हैं Parliament में। And then one group from among these elected representative form the government. तो इस तरह से कोई एक ग्रुप, किसी एक पार्टी का ग्रुप जो है वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म में सरकार को बनाता है।
And parliament which is made up of all representative together. तो बच्चों क्या होता है कि जितनी भी जो हम, जो भी हमारी Parliament है, Parliament में हम जितने भी रिप्रेजेंटेटिव भेजते हैं वो सारे इकट्ठे मिलके क्या करते हैं, control and guides the government. वो सरकार को कंट्रोल और गाइड करते हैं। And in this sense people through the chosen representative form the government and also control it. तो जिन लोगों को हम चुन के भेजते हैं वो ही सरकार बनाने की प्रक्रिया में भाग लेते हैं और वही सारी चीज़ें सरकार के नियम वगैरह बनाते हैं। तो इस तरह से why should people decide, अब लोग किस तरह से डिसाइड करते हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया कि लोगों को डिसाइड करने का माध्यम जो है वो क्या है, हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। रिप्रेजेंटेटिव यानी कि जिनको हम चुन के सरकार उस Parliament में भेजते हैं, संसद में भेजते हैं। अब संसद का क्या रोल आता है, what is the role of Parliament. अब Parliament का क्या रोल है, हमने जिनको रिप्रेजेंटेटिव बना के भेजा, अब आगे संसद में जब उनको भेजा तो आगे फिर संसद का क्या कार्य रहेगा, आप उस पर चर्चा करेंगे। तो बच्चों जैसे पता है कि जो इंडियन Parliament है is an expression of the faith that the people of India have in the principles of democracy. जैसा कि बच्चों आप सभी जानते हैं कि हमारी Parliament जो है किस सिद्धांत पे चलती है, डेमोक्रेसी के सिद्धांत पे चलती है। तो जो Parliament है in our system has immense power. तो इस, इसके साथ ही Parliament के पास वो सब पावर्स हैं because it is the representative of the people, क्योंकि इसमें जो हम लोग जिनको रिप्रेजेंटेटिव बना के भेजते हैं तो वो सारी पावर्स हम उनके पास निहित रहती हैं। And elections to the Parliament are held in similar manner as they are for the state legislature. जैसे स्टेट लेजिस्लेचर होती है वैसे ही हमारी Parliament कार्य करती है लोकसभा के लिए। लोकसभा जो है is usually elected once every five years. हम पाँच साल के बाद लोकसभा का चुनाव करते हैं और लोकसभा के मेंबर्स बना के हम, जिसको हम एमपीज कहते हैं, मेंबर ऑफ Parliament असेंबली वो कहते हैं, तो वो हम संसद में भेजते हैं। तो जो कंट्री है हमारा भारत जो है that is divided into numerous constituencies. Bharat में बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूंसी है, यानी कि 543 लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं और each of these constituencies elect one person to the Parliament. और हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी से एक आदमी, एक रिप्रेजेंटेटिव हम Parliament में भेजते हैं जो जीत जाता है। And the candidate who contest the election usually belong to different political parties. और जो भी व्यक्ति भाग लेता है वो किसी न किसी पार्टी से जुड़ा होता है और जो, जो जीत के जो है Parliament में भेजा पार्टिसिपेट करता है। अब जैसे सत्तरवीं लोकसभा भी, जैसे बच्चों आपको पता होगा अभी सत्तरवीं लोकसभा के इलेक्शंस हुए थे मई 2019 में, जिसमें 543 जो हमारी कॉन्स्टिट्यूंसीज थी इसके ऊपर जो था इलेक्शन हुआ था, जिसमें से आपको पता होगा जैसे आज हमारी केंद्र सरकार जो है वो भारतीय जनता पार्टी की है, जिसने 303 सीटें जो थी उस जिसके 303 यानी कि नंबर ऑफ जो मेंबर Parliament थे वो 330 थे। ऐसे ही दूसरी जो बड़ी पार्टी थी वो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, जिसकी बावन सीटें थी, जो अपोजिशन पार्टी आई, जो सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी थी। तो जो आज सरकार बनी है, अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि कितनी सीट्स जो होती हैं सरकार बनाने के लिए चाहिए होती हैं। तो 543 में से दो तिहाई बहुमत हमें चाहिए होता है किसी भी पार्टी का, ताकि वो सरकार बना सके। यानी कि दो सौ बहत्तर सीटें अगर किसी पार्टी की आती हैं तो वो अपनी सरकार बना सकती है या किसी रीजनल पार्टीज़ को अपने साथ मिला के सरकार का निर्माण कर सकती है। तो अब बात आती है कि वंस जो इलेक्टेड, जो एक बार हम इलेक्ट करके भेज देते हैं जिसको, and these candidate become members of Parliament, तो वो सारे कैंडिडेट्स क्या कहलाते हैं, मेंबर्स ऑफ Parliament कहलाते हैं, जिनको एमपीज कहते हैं। तो these MP together make up the Parliament. तो बच्चों जैसा कि आपको पता है ये सारे एमपी जो हैं ये Parliament में बैठते हैं और Parliament ही इनसे बनती है। Once election to be Parliament have to be taken place, जब Parliament का इलेक्शंस हो जाते हैं उसके बाद जो Parliament है needs to perform following functions, तो वो कुछ फंक्शंस अपने प्ले करती है, रोल प्ले करती है। अब Parliament के क्या कार्य हैं अब उस पर चर्चा करेंगे। Parliament का जो सबसे पहला कार्य है, जो पहला फंक्शंस है, वो है to select the national government, एक राष्ट्रीय सरकार का निर्माण करना, ये हमारी संसद का काम है। तो Parliament of India consist of president. अब Parliament के अंदर कौन-कौन है? Parliament में कंसिस्ट ऑफ प्रेसिडेंट यानी कि हमारे राष्ट्रपति, माननीय राष्ट्रपति, राज्यसभा, राज्यसभा के सदस्य और लोकसभा, लोकसभा के सदस्य। तो after the Lok Sabha elections, जब लोकसभा के इलेक्शन हो जाते हैं, a list is prepare to showing how many MPs belong to each political parties. तो एक लिस्ट प्रिपेयर की जाती है कि कितने एमपी किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, हर एक पार्टी से कितने एमपीज जो हैं वो चुने गए हैं। And for a political party to form government, और किस पॉलिटिकल पार्टी की सरकार होगी, they must have a majority of elected MPs. तो जो भी इलेक्टेड एमपीज होते हैं, जिस पार्टी के सबसे ज़्यादा इलेक्टेड एमपीज होते हैं वो सरकार का निर्माण करती है।
Since there are 543 elected members in Lok Sabha, जैसे मैंने आपको बच्चों पहले ही बताया कि टोटल जो मेंबर्स होते हैं 543 इलेक्टेड मेंबर होते हैं लोकसभा के, जिनमें से दो एंग्लो इंडियन होते हैं, यानी कि 545 हो गए। तो जो मेजॉरिटी है पार्टी है, मेजॉरिटी पार्टी को at least half the number of 272, 272 number जो है उनको मेंबर्स चाहिए होते हैं या इससे ज़्यादा मेंबर्स उसको चाहिए होते हैं ताकि वो सरकार का निर्माण कर सके। तो जो अपोजिशन है in the Parliament is formed by all the political parties that oppose the majority parties और कोएलिशन फॉर्म्ड। तो इस तरह से जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं जो सरकार के निर्माण में भाग नहीं लेती हैं वो अपोजिशन में बैठती हैं और largest among this party is called opposition party. जो लार्जेस्ट बड़ी पार्टी होगी इसमें अप-, दूसरे नंबर पे वो अपोजिशन पार्टी कहलाएगी। तो one of the most important function of the Lok Sabha is to select the executive. अब इसके बाद जो सबसे बड़ा फंक्शन लोकसभा का आता है वो है एग्जीक्यूटिव को सेलेक्ट करना। जैसा कि एग्जीक्यूटिव के बारे में हमने बच्चों आपको पहले ही चैप्टर वन में बताया था कि executive is a group of person who work together to implement the laws made by the Parliament. तो एग्जीक्यूटिव वो लोग हैं, वो पर्सन्स हैं जो Parliament का ही हिस्सा हैं, लेकिन वो लॉज को इम्प्लीमेंट करते हैं। जो भी बिल या लॉ लोकसभा में, राज्यसभा में पास होते हैं, उनको इम्प्लीमेंट करने की जिम्मेवारी जो है वो किसको रहती है? एग्जीक्यूटिव को। And this executive is often what we have in the mind when we use the term government. जब हम गवर्नमेंट बोलते हैं कि सरकार किसको कहते हैं, तो ये एग्जीक्यूटिव बॉडी है जिसको हम मेन सरकार कहते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर जो इंडिया का है, जो भारत के, अ, माननीय प्रधानमंत्री हैं, वो क्या करते हैं? वो ही is the leader of the ruling party. वो मेन लीडर होते हैं रूलिंग पार्टी के लोकसभा के। And from the MP who belong to her party, the prime minister select the ministers to work with her to implement decision. तो जितने भी डिसीजन लिए जाते हैं, इम्प्लीमेंट किए जाते हैं, तो वो प्राइम मिनिस्टर ही सिलेक्ट करते हैं मिनिस्टर्स को कि mini-, these ministers then take the charge of different areas of the government. तो गवर्नमेंट के जो डिफरेंट एरियाज होते हैं उसमें ये जो मिनिस्टर्स हैं ये सारे अपना फंक्शन करते हैं। जैसे हेल्थ मिनिस्टर है, एजुकेशन मिनिस्टर्स हैं, फिर फाइनेंस मिनिस्टर हैं, ये सारे जो हैं इनको अलग-अलग अधि-, मंत्रालय में दिए जाते हैं और वो अपना फंक्शन देश में करते हैं।
इसके साथ ही जो राज्यसभा का फ़ंक्शन है primarily as a representative of the states of India Bharat के जितने भी राज्य हैं, वहीं से जो है हर एक राज्य से राज्यसभा का मेंबर चुना जाता है। तो राज्यसभा जो है can initiate legislature वो लेजिस्लेचर को ही इनिशिएट करती है, विधानसभा को ही आगे इनिशिएट करती है। And bill is required to pass through the Rajya Sabha. जो भी बिल लोकसभा में पास होगा, वो उसके बाद राज्यसभा में जाएगा, ताकि in order to become a law ताकि वो एक लॉ बन सके। And it therefore has important role for reviewing and altering the laws initiated by Lok Sabha. Rajya Sabha का दूसरा कार्य क्या है कि वो उस पूरे बिल को रिव्यू करे, उसमें अगर कोई बदलाव है, बदलाव करे तो जो मेंबर्स हैं राज्यसभा के are elected by the elected members of the legislative assembly of various states. तो जितनी भी स्टेट्स हैं, उनके जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, वहीं से वो इलेक्टेड मेंबर्स चुने जाते हैं। तो भारत में there are 233 elected members Bharat में 233 इलेक्टेड मेंबर्स हैं राज्यसभा के, जिसमें से प्लस 12 मेंबर्स जो हैं नॉमिनेटेड बाय the president. तो प्रेसिडेंट जो है 12 मेंबर्स जो है वो खुद चुनते हैं और 233 जो हैं वो अलग अलग स्टेट से इलेक्टेड मेंबर चुन के आते हैं। तो इस तरह से ये पूरी संसद का निर्माण होता है, हमारी Parliament की फॉर्मेशन होती है। इसके बाद जो दूसरा फ़ंक्शन है हमारी Parliament का, तो बच्चों वो है to control, guide and inform the government, यानी कि गवर्नमेंट को कंट्रोल करके रखना, गवर्नमेंट को गाइड करना, दिशा निर्देश देना और गवर्नमेंट को इन्फॉर्म करना। ये हमारा दूसरा कार्य है Parliament का। तो Parliament while in a session, जब भी Parliament का सेशन होता है, बिगिन विद क्वेश्चन आवर, तो उसमें एक क्वेश्चन आवर होता है जिसमें प्रश्न पूछे जाते हैं। The question hour is important mechanism through which MP can elicit information about the working of the government. तो जो एमपीज हैं जिनको हमने चुन के भेजा है, तो वो सारी इंफॉर्मेशन जो है वो सरकार को देते हैं, उसमें कि पूरा मैकेनिज्म बताते हैं कि किस तरह से किस क्षेत्र में उन्होंने क्या-क्या कार्य किए हैं। And this is the important way through which the parliament control the executive. तो इस तरह से जो Parliament है वो एग्जीक्यूटिव के ऊपर भी कंट्रोल करती है। By asking questions the government is alert to shortcomings. तो जो गवर्नमेंट की, जो सरकार की शॉर्टकमिंग्स हैं, कमियां हैं, and also comes to know the opinion of the people through their representative in the parliament. और जो लोग जिन जिन्होंने अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजे हुए हैं Parliament के अंदर, तो वो भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वो भी जान जानना चाहते हैं कि वो क्या कार्य कर रहे हैं। तो वो सारे डिसीजन जो हैं, वो सारे फैसले जो हैं, जो वो सारी इंफॉर्मेशन जो है हमें Parliament में मिलती है। इसके अलावा asking the question of the government is crucial task for every MP. तो ये सभी जो एम पीज़ हैं इनके लिए सबसे बड़ा ये इम्पोर्टेंट टास्क है कि उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि उनके एरिया में उन्होंने क्या-क्या कार्य किए। तो जो अपोजिशन पार्टी है उनका बड़ा ज़्यादा प्ले रोल, क्रिटिकल रोल रहता है कि इन्हें healthy functioning of the democracy, ताकि एक डेमोक्रेसी के हेल्दी मैनर में चल सके, तो उसके लिए they highlight the drawbacks in the various policies and programmes. तो जो भी सरकार की पॉलिसीज़ हैं, प्रोग्राम्स हैं, उनके अंदर अगर कोई कमियां हैं, कोई ड्रॉबैक्स हैं, तो उनको mobilise the proper support of their for their own policies. तो वो अपने डिसीजन उनमें बता सकते हैं कि सरकार की ये कमियां हैं, सरकार इनमें ये कमियों को इस तरह से ठीक कर सकती है, ठीक है ना। तो ये क्रिटिकल रोल रहता है किसका, अपोजिशन पार्टी का Parliament के अंदर क्वेश्चन आवर के समय पे। तीसरा जो रोल रहेगा अब इसका Parliament का, वो होता है लॉ मेकिंग का। तो law making is a significant function of the Parliament. ये सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शन है हमारी Parliament का, हमारी संसद का, क्योंकि we shall read about this in the next chapter. ये हम अगले चैप्टर में भी पढ़ेंगे, जब अगला विषय आएगा तो मैं उस पर इस पर ज़रूर चर्चा करूंगा कि लॉ मेकिंग प्रोसेस किस तरह से Parliament का एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन है। तो अभी इसमें आता है कि Parliament में कौन लोग रहते हैं, who are the people in the Parliament. तो Parliament now has more and more people from different backgrounds. संसद भारत में एक ऐसी संस्था है जिसमें समाज और भारत के विभिन्न क्षेत्रों के सभी बैकग्राउंड्स के लोग जो हैं भाग लेते हैं। And for example there are more rural members as also member from many regional parties. तो बहुत सारे रूरल मेंबर्स जैसे जो अलग-अलग रीजनल पार्टीज से हैं तो वो भाग लेते हैं। Groups and peoples that were till now unrepresentative are beginning to elect the Parliament. तो वो भी लोग जिन्होंने कभी भाग नहीं लिया, जो अनरिप्रेजेंटेटिव है, तो वो भी ग्रुप्स या पीपल जो है वो इनडायरेक्टली डायरेक्टली जो है संसद में भाग लेते हैं। And there are also been increase in the political participation from Dalit and backward classes. जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, पिछड़े वर्ग के जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनकी भी पार्टिसिपेशन जो है संसद में रहती है। इसके अलावा जो भारत में एक बहुत बड़ा वर्ग है जिसको हम वुमेन रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, तो वुमेन के लिए भी जो है स्पेशल रिजर्वेशन का जो है वो अभी भी डिबेट चल रही है कि उनको भी इसमें डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में Parliament के अंदर उनका भी एक प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन 33% या किसी तरह से उनका रिप्रेजेंटेशन वहाँ पे रहे, क्योंकि अभी जो अभी सिक्सटी ईयर्स से लेके आज तक, पचास पिछले साठ सालों से लेके अभी तक सिर्फ चार परसेंट ही एम थी जो वुमेन थी। आज की डेट में अगर देखा जाए अभी नई लोकसभा के मुताबिक, तो उसके मुताबिक जो है अभी ग्यारह परसेंट औरतें जो हैं वो हमारे संसद में हैं। तो this is a small share, ये बहुत कम शेयर है when you consider the fact that half of the population are women, जबकि आधी जनसंख्या हमारी वुमेन की है, लेकिन उनका शेयर अगर इतना कम है, ग्यारह परसेंट है, तो ये हमें को डिसीज़न लेने की ज़रूरत है कि उनका शेयर बढ़े। तो बच्चों this is all about that why do we need parliament, कि हमें संसद की ज़रूरत क्यों पड़ी, या हमें संसद की ज़रूरत क्यों पड़ती है, या हमें संसद में क्यों भाग लेना चाहिए। तो ये सारा इस विषय के ऊपर हमने चर्चा की। तो आप बच्चों के लिए भी ये प्रश्न रहेगा, आप अपने टीचर्स को इसका उत्तर अपनी कॉपी पे लिख के जो है अपने जो सब्जेक्ट टीचर हैं उनको भेजेंगे कि why are the people in, who are the people in the parliament, parliament के अंदर कौन-कौन लोग अ, होते हैं। इसके अलावा हमें संसद की, हमें संसद क्यों चाहिए, why need, why do we need a parliament, हमें Parliament की ज़रूरत क्यों चाहिए, क्यों पड़ी है। तो ये क्वेश्चन आपने इसके उत्तर लिख के अपने सब्जेक्ट टीचर को भेजने हैं। तो इसी के साथ मैं अपनी वाणी को बच्चों विराम देता हूँ। अगले विषय फिर अगली क्लास में अगले टॉपिक पे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।